हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज हम लोग देखेंगे ये बाउंड्री हो रहा है। तो ये लोग का ज़मीन ढलान पर है, आप लोग देख सकते हैं। इधर से रोड आया है और इधर जा रहे हैं नदी तरफ़, तो ये ढलान जगह में ज़मीन है। तो ऐसे जगह में क्या होता है कि बहुत दिक्कत होता है घर का लेवल रखने में। आपको इधर से दिखा दे रहे हैं, अगर इधर के हिसाब से रखें तो इसको बहुत ऊंचा रखना होगा। तो यहाँ से साढ़े तीन फीट रखा हुआ है और उधर नीचे जाके ये छः साढ़े छः फीट हो गया है। आप लोग देख सकते हैं उधर पीछे जो घर दिखाई दे रहा है टाई बीम, वहाँ इधर के हिसाब से रखा गया है। अगर उसके हिसाब से ये रखते हैं तो यहाँ से लगभग छः साढ़े छः फीट हाइट हो जाएगा, तो फिर दिक्कत होगा। इसीलिए इनको इधर के हिसाब से रखना पड़ा है। फिर भी अभी उधर तो नीचे ही होगा। तो आप लोग देख सकते हैं इधर से साढ़े तीन फीट रखा गया है और उधर साढ़े छः फीट रखा गया है पीछे साइड। इधर से तीस फीट लंबा है और चौबीस फीट चौड़ा है, यानी सात सौ बीस स्क्वायर फीट है, यानी अस्सी गज। और यहाँ के हिसाब से ये एक कट्ठा जमीन है। एक कट्ठा जमीन इतना बड़ा होता है। यहाँ यहाँ बारह कलम दिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं ये लोग जो बाउंड्री किया हुआ है, इसमें इधर से दो टाइप बीम दिया हुआ है, जबकि साढ़े छः फीट लगभग हाइट है। और इस कॉलम का बेस इधर से ऊपर ही है, क्योंकि इधर ये पत्थर है तो इसके नीचे नहीं जा सकता है। और उनका आप लोग देख सकते हैं, उनका बहुत हाइट पर है। इधर से जमीन ऐसे ऊपर जा रहा है तो उधर बहुत हाइट पर है। और अगर ऐसे नहीं देते हैं तो आपको दिखा दे रहे हैं उधर आगे वहाँ पर पूरा धस गया है, तो वहाँ चल के देखेंगे। अंदर चलते हैं ये रूम में। तो रूम में तो अभी कुछ नहीं है, बस ऐसे ही इसको ढलाई किया हुआ है। इधर से ये बड़ा सा रूम है एक, लगभग तेरह फीट बाई तेरह फीट का ये रूम है। और इधर से छज्जा दिया हुआ है दो तरफ। तो आप लोग देख सकते हैं ये इधर किचन रहेगा और इधर ये खिड़की है। और आप लोग ये कलम देख रहे हैं, इसका फाउंडेशन ऊपर में ही है। इनको और थोड़ा सा नीचे देना चाहिए था, लेकिन नहीं दिया हुआ है। ये थोड़ा सा हार्ड मिट्टी तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है। क्या होता है कि जितना भी ढलान हो वहाँ से नीचे जाना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपको देख रहे हैं ऊपर में है तीन फीट में, तो वहाँ भी चार फीट जाना है ज़मीन के लेवल से। और यहाँ देखिए, यहाँ भी अगर यहाँ पत्थर नहीं होता तो यहाँ से इधर छः फीट है ज़मीन का लेवल, तो ज़मीन का लेवल से चार फीट जाना है या तो उससे ज़्यादा। ऐसा नहीं है कि उधर ऊंचा है तो उधर चार फीट दें और इधर नीचे है तो इधर भी एक डेढ़ फीट, वैसे नहीं करना है। लेकिन ये लोग दो टाई बीम दिया हुआ है, तो दो टाई बीम देना बहुत ज़रूरी है। अगर सिंगल टाई बीम देते हैं तो ये नई लोड, मिट्टी का प्रेशर जो अंदर भराते हैं मिट्टी, तो उसका प्रेशर ये नहीं झेल पाता है, तो क्रैक होने और इधर धंसने का डर रहता है। और आप लोग देख सकते हैं इसमें जो छड़ दिया हुआ है ये बारह एम एम का है और टाई बीम का छड़ जो है ये दस एम एम का है। खैर इससे कोई दिक्कत नहीं है, दो बीम दिया हुआ है और दस इंची का दीवार है, तो वैसे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है।
तो आराम से छः फीट मिट्टी इधर से ये रोक लेगा। जहाँ ज़मीन मिला वहाँ से चार फीट नीचे जाइए, भले ऊपर जितना भी हाइट हो। जैसे कि यहाँ ये कॉलम है तो ये कॉलम अभी इधर मिट्टी भराएगा बोल के इतना ऊपर नहीं देना है, ये लगभग यहाँ से तीन चार फीट और नीचे जाना चाहिए था, ये थोड़ा सा और नीचे जाना चाहिए। खैर उसे दिक्कत नहीं है, ये हार्ड मिट्टी है तो ये भरा हुआ मिट्टी नहीं है यहाँ, ये हार्ड मिट्टी है पहले से, तो उसे दिक्कत नहीं होगा कि एक बैठा हुआ मिट्टी है, तो खैर कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। लेकिन अगर भरा हुआ मिट्टी रहता है तो ये इससे नीचे जाना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप लोग ऐसे जगह में मिट्टी भराते हैं तो कम कम करके भराएं और पानी भरते जाएं, तो क्या होता है कि वो बैठते जाता है। और अगर आप नया मिट्टी भरिएगा और इतना पाँच छः फीट हाइट तक ले जाइएगा मिट्टी भर के और पानी पटाइएगा तो पूरा गीला हो जाता है, तो दीवार तरफ वो प्रेशर जाता है उसका, तो उसमें दीवार को ढेकलने का चांस ज़्यादा रहता है। और कम कम भरने से वो मिट्टी बैठते जाता है तो उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे साइट पर।